होरी ने दोनों बैलों को सानी पानी दे कर अपनी इस्त्री धनिया से कहा गूबर को उख गूणने भेज देना मैं ना जाने कब लोटू जरा मेरी लाठी दे दे धनिया के दोनों हाथ गूबर से भरे थे उपले पात कर आई थी बोली अरे कुछ रस पानी तो कर लो ऐसी जल्दी क्या है होरी ने अपने जुर्यों से भरे हुए माथे को सिकोड कर कहा तुझे रस पानी की पड़ी है? मुझे ये चिंता है कि अबेर हो गई तो मालिक से भेटना होगी असनान पूजा करने लगेंगे तो घंटों बैठे बीद जाएगा इसी से तो कहती हूँ कुछ जल्पानी कर लो और आज ना जाओगे तो कौन हा रज होगा? अभी तो परसो गए थे तू जो बात नहीं समझती उसमें टांग क्यों अडाती है भाई? मेरी लाठी दे दे और अपना काम देख ये इसी मिलते जुलते रहने का परसाद है कि अब तक जान बची हुई है नहीं तो कहीं पता न लगता कि कि धर गए? गाउं में इतने आदमी तो हैं? किस पर बेदखली नहीं आई? किस पर कुडकी नहीं आई? जब दूसरे के पावो तले अपनी गर्दन दबी हुई है तो उन पावो को सहलाने में ही कुशल है धनिया इतनी वेवहार कुशल ना थे उसका विचार था कि हमने जमीदार के खेद जोते हैं तो वो अपना लगान ही तो लेगा उसकी खुशामत क्यों करें? उसके तलवे क्यों सहलाएं? यद्यपी अपने विवाहित जीवन के इस 20 वर्षों में उसे अच्छी तरह अनुभाव हो गया था कि चाहे कितनी ही कतर ब्योंत करो कितना ही पेड तन काटो चाहे एक एक कोड़ी को दातों से पकड़ो मगर लगान बेबाक होना मुश्किल है फिर भी वो हार न मानती थी और इस विशेपर इस्तरी पुरुष में आए दिन संग्राम छिड़ा रहता था उनकी छे संतानों में अब केवल तीन जिन्दा है एक लड़का गोबर कोई सोला साल का दो लड़किया सोना और रुपा बारा और आर्ट साल की तीन लड़के बचपन में ही मर गए उसका मन आज भी कहता था कि अगर उसकी दवादारू होती तो वो बच जाते पर वो एक धेले की दवा भी न मंगवा सकी उसकी भी उम्र अभी क्या थी 36 वा ही तो साल था पर सारे बाल पक गए थे चहरे पर जुरियां पड़ गई थी सारी देह ढल गई थी वो सुन्दर गेहुआ रंग सावला गया था और आखों से भी कम सूजने लगा था पेट की चिंता ही के कारण तो कभी तो जीवन का सुख न मिला इस चिर स्थाई जीर्णा वस्था ने उसके आत्म सम्मान को उदासीनता का रूप दे दिया था जिस ग्रहस्ती में पेट की रूटियां भी मिले उसके लिए इतनी खुशामत क्यों इस परिस्थिती से उसका मन बार बार विद्द्रोह करता रहता था और दो चार घुड़कियां खा लेने पर ही उसे यथार्थ का ग्यान होता था उसने परास थोकर होरी की लाठी मिरज़ई जूते पगड़ी और तमाखों का बटवा लाकर सामने पटक दिये होरी ने उसकी और आँखे तरेर कर कहा क्या ससुराल जाना है जब पांचो पोसाक लाई है ससुराल में भी तो कोई जवान साली सलहज नहीं बैठी जिसे जाकर दिखाऊ होरी के गहरे सामले पिछके हुए चेहरे पर मुस्कुराहट की म्रदुता जहलक पड़ी धनिया ने लजाते हुए कहा ऐसे ही तो बड़े सजीले जवान हो कि साली सलहजे तुम्हें देखकर रीज जाएंगी होरी ने फटी हुई मिरजई को बड़ी सावधानी से तह करके खाट पर रखते हुए कहा तो क्या तू समझती है मैं बुढ़ा हो गया अभी तो चालिस भी नहीं हुए मर्द साठे पर पाठे होते हैं जाकर सीसे मैं मुह देखो तुम जैसे मर्द साठे पर पाठे नहीं होते दूद घी अंजन लगाने तक को मिलता नहीं पाठे होंगे तुम्हारी दशा देख देखकर तो मैं और भी सुखी जाती हूँ कि भगवान ये बुढ़ापा कैसे कटेगा किसके द्वार पर भीक मांगेंगे होरी की वो छणिक म्रदुता यथार्थ की इस आच में जैसे जुलस गई लकडी संभालता हुआ बोला साठ तक पहुचने की नौबत ना आपाएगी धनिया इसके पहले ही चल देंगे धनिया ने तिरसकार किया अच्छा रहने दो अब असुब मुझे ना निकालो तुमसे कोई अच्छी बात भी कहो तो लगते हो कोसने होरी कंधे पर लाठी रखकर घर से निकला तो धनिया द्वार पर खड़ी उसे देर तक देखती रही उसके इस निराशा भरे शब्दों ने धनिया के चोट खाये हुए हिर्दे में आतंक में कमपन सा डाल दिया था वो जैसे अपने नारीत्व के संपूर्ण तप और व्रत से अपने पती को अभैदान दे रही थी उसके अंताकराण से जैसे आशिरवादों का व्यूहुसा निकल कर होरी को अपने अंदर छिपाए लेता था विपन्नता के इस अथाह सागर में सोहाग ही वो त्रण था जिसे पकड़े हुए वो सागर को पार कर रही थी इन असंगत शब्दों ने यथार्थ के निकट होने पर भी मानो जटका देकर उसके हाथ से वो तिनके का सहारा छीन लेना चाहा बलकि यथार्थ के निकट होने के कारण है उनमें इतनी वेदना शक्ती आ गई थी काना कहने से काने को जो दुख होता है वो के दो आखों वाले आदमी को हो सकता है होरी कदम बढ़ाये चला जाता था पगडंडी के दोनों और उख के पोधों की लहराती हुई हरियाली देखकर उसने मन में कहा भगवान कहीं गव से बर्खा कर दे और डांडी भी सुभीते से रहे तो एक गाय जरूर लेगा देशी गाय ना तो दूद दे ना उनके बचवे ही किसी काम के बहुत हुआ तो तेली के कोलू में चले नहीं वो पच्छाई गाय लेगा उसकी खूब सेवा करेगा कुछ नहीं तो चार-पांस सेर दूद होगा गूबर दूद के लिए तरस-तरस कर रह जाता है इस उमिर में ना खाया पिया तो फिर कब खायेगा साल भर भी दूद पीले तो देखने लायक हो जाए बच्छुवे भी अच्छे बैल निकलेंगे दोसों से कम की गोई ना होगी फिर गूब से ही तो द्वार की शोभा है सभेरे सभेरे गोई के दर्शन हो जाएं तो क्या कहना ना जाने कब ये साध पूरी होगी कब वो शुब दिन आएगा हर एक ग्रहस्त की भाती होरी के मन में भी गोई की लालसा चिरकाल से संचित चली आती थी यही उसके जीवन का सबसे बड़ा स्वपन सबसे बड़ी साध थी बैंक सूध से चैन करने या जमीन खरीदने या महल बनवाने की विशाल अकांगशाएं उसके नन्हे से इर्दे में कैसे समाती जीट का सूर्य आमों के जुर्मुट से निकल कर आकाश पर च्छाई हुई लालिमा को अपने रजद प्रताप से तेज ब्रदान करता हुआ उपर चड़ रहा था और हवा में गर्मी आने लगी थी दोनों और खेतों में काम करने वाले किसान उसे देख कर राम राम करते और सम्मान भाव से चिलम पीने का निमंत्रन देते थे पर होरी को इतना उकाश कहां था उसके अंदर बैठी हुई सम्मान लालसा ऐसा आदर पाकर उसके सूखे मुख पर गर्व की जहलक पैदा कर रही थी मालिकों से मिलते जुलते रहने ही का तो यह प्रसाद है कि सब उसका आदर करते हैं नहीं उसे कौन पूछता पांच बीगे के किसान की बिसात ही क्या ये कम आदर नहीं है कि तीन तीन चार चर हल वाले महतों भी उसके सामने सिर जुकाते हैं अब वो खेतों के बीच की पगडंडी छोड़कर एक खलेटी में आ गया था, जहां बरसात में पानी भर जाने की कारण तरी रहती थी और जेट में कुछ हरियाली निजर आती थी, आसपास के गावों की गवें यहां चरने आया करती थी, उस समय में भी यहां की हवा में तयार थे, अच्छी रकम देते थे पर इश्वर भला करे राय साहब का, कि उन्होंने साफ कह दिया ये जमीन जानवरों की चराई के लिए छोड़ दी गई है, और किसी दाम पर भी ना उठाई जाएगी, कोई स्वार्थी जमिदार होता तो कहता गाएं जाएं भाड में, ह भूला इसी गाउं से मिले हुए पुर्वे का गौाला था और दूद मक्खन का व्यवसाय करता था, अच्छा दाम मिल जाने पर कभी कभी किसानों के हाथों गाए बेच देता था, होरी का मन उन गायों को देख कर ललचा गया, अगर भूला वो आगे वाली गाए उसे दे तो क्या कहना, रूपए आगे पीछे देता रहेगा, वो जानता था घर में रूपए नहीं है, अभी तक लगान नहीं चुकाया जा सका, बिसेसर साहू का भी देना बाकी है, जिस पर आने रूपए का सूध चड़ रहा है, लेकिन दरिदरता में जो एक प्रकार की अदूर दर्शिता होती है, वो निरलज्जता जो तकाजे, गाली और मार से भी भैभीत नहीं होती, उसने उसे प्रोथसाहित किया, बरसो से जो साध मन को आंदोलित कर रही थी, उसने उसे विचलित कर दिया, भोला के समीब जाकर बोला, राम राम भोला भाई, कहो क्या रंग है, सुनाप की मेले से नई गाय लाए हो, भोला ने रुखाई से जवाब दिया, होरी के मन की बात उसने तार ले थी, हाँ, दो बच्छिय और दो गाय लाया, पहले वाली गाय सब सूख गई थी, बंधी पर दूध न पहुचे, तो गुजर कैसे हो, होरी ने आगे वाली ग देने पड़े, आखे निकल गई, तीस-तीस रुपए तो दोनों कलोरों के दिये, तीस पर गाहक रुपए का आठ से रदूध मांगता है, बड़ा भारी कलेजा है तुम लोगों का भाई, लेकिन फिर लाए भी तो वो माल, कि यहां दस-पांच गावों में तो किसी के पास निकलेगी नहीं, बोला पर नशा चढ़ने लगा, बोला, राय सहाब इसके सो रुपए देते थे, दोनों कलोरों के पचास-पचास रुपए, लेकिन हमने न दिये, भगवान ने चाहा, तो सो रुपए इसी बियान में पीट लूँगा, इसमें क्या संदे है भाई, मालिक क्या खाके लेंगे, नजराने में मिल जाए, तो भले ले ले, ये तुम्हीं लोगों का गुर्दा है कि अंजुली भर रुपए तकदीर के भरों से गिन देते हो, यही जी चाहता है कि इसके दर्शन करता रहूं, धन्य है तुम्हारा जीवन की गवों की इतनी सेवा करते ह हमें तो गाय का गोबर भी मैस्सर नहीं, गिरस्त के घर में एक गाय भी नहों, तो कितनी लज्जा की बात है, साल के साल बीच जाते हैं, गोरस के दर्शन नहीं होते, घर वाली बार बार कहती है भोला भाया से क्यों नहीं कहते, मैं कह देता हूँ, कभी मिलेंगे तो तुम्हारे सुभाव से बड़ी परसन रहती है कहती है ऐसा मर्द ही नहीं देखा कि जब भी बाते करेंगे आखें नीची करके सिर कभी नहीं उठाते बोला पर जो नशा चड़ रहा था उसे इस भरपूर प्याले ने और गहरा कर दिया बोला आदमी वही है जो दूसरों की बहु बेटी को अपनी बहु बेटी समझे जो दुष्ट किसी महरिया की और ताके उसे गोली मार देना चाहिए ये तो तुमने लाख रुपे की बात कह दी भाई बस सज्जन वही जो दूसरों की आबरू को अपनी आबरू समझे जिस तरह मरत के मर जाने से औरत अनात हो ज जाते हैं मेरा तो घर उजड़ गया मातो कोई एक लोटा पानी देने वाला भी नहीं गत वर्ष भोला के इस्त्री लू लग जाने से मर गई थी ये होरी जानता था लेकिन पचास वर्ष का खंखल भोला भीतर से इतना इस्निक्द है वो न जानता था स्त्री की लालसा उसक नहीं ठीक कर लेते ताक में हूँ मैं तो पर कोई जल्दी फांसता नहीं सव पचास खरच करने को भी तयार हूँ जैसी भगवान की इच्छा अब मैं भी फिकर में रहूँगा भगवान चाहेंगे तो घर जल्दी बस जाएगा बस यही समझ लो की उबर जाओंगा भहिया घर में खाने को भगवान का दिया बहुत है चार पसेरी रोज दूद हो जाता है लेकिन किस काम का मेरे सस्वराल में एक महरिया है तीन चार साल हुए उसका आदमी उसे छोड़कर कलकत्ते चला गया बेचारी पिसाई करके गुजारा कर रही है बाल बच्चा भी कोई नहीं देखने सुनने में अच्छी है बस लच्चमी समझ लो बोला का सिकड़ा हुआ चहरा जैसे चिकना गया आशा में कितनी सुधा है बोला अब तो तुम्हारा आसरा है महतो छुटी हो तो चलो एक दिन देखाए मैं ठीक ठीक करके तब तुमसे कहूंगा बहुत उतावली करन नहीं है दादा, मैं तुम्हें नुकसान नहीं पहुचाना चाहता, अपना धर्म ये नहीं है कि मित्रों का ग़ला दबाए जैसे इतने दिन बीते हैं वैसे ओर भी दिन बीत जाेंगे, तुम तो ऐसी बाते करते हो होरी, जैसे हम तुम दो है, तुम गायले जाओ, दाम जो है भाई होरी की छाती गज भरकी हो गई असी रुपए में गाय महंगी ना थे ऐसा अच्छा डील डॉल दोनों जून में 6-7 सेर दूद सीधी ऐसी कि बच्चा भी दूले इसका तो एक एक बाच्छा सौ सो का होगा द्वार पर बंधेगी तो द्वार की शुभा बढ़ जाए सगाई ना भी हुई तो होरी का क्या बिगड़ता है यही तो होगा भूला बार बार तकादा करने आएगा बिगड़ेगा गालिया देगा लेकिन होरी को इसकी ज्यादा शर्म ना थी इस विवहार का वो आदी था क्रशक के जीवन का यही तो प्रसाद है भूला के साथ वो वो व्यापार उसकी मर्यादा के अनकूल था। अब भी लेन देन में उसके लिए लिखा पढ़ी होने और ना होने में कोई अंतर ना था। सूखे बुड़े की विपदाएं उसके मन को भीरू बनाए रहती थी। इश्वर का रौध रूप सदय उसके सामने रहता था पर ये चल उसकी नीती में चल ना था। ये केवल स्वार्थ सिद्धी थी और ये कोई बुरी बात ना थी। इस तरह का चल तो वो दिन रात करता था। घर में दो-चार रुपए पड़े रहने पर भी महाजन के सामने कस्मे खा जाता था कि एक पाई भी नहीं है। सन को कुछ गीला कर देना और रुई में कुछ बिनौले भर देना उसकी नीती में जायस था और यहां तो केवल स्वार्थ ना था। थोड़ा सा मनुरंजन भी था। बुढ़ों का बुढ़भस हास्यपद वस्तु है और ऐसे बुढ़ों से अगर कुछ एट भी लिया जाये तो कोई दोश पाप नहीं। भुला ने गाये की पगहिया होरी के हाथ में देते हुए कहा ले जाओ महतो तुम भी याद करोगे ब्याते ही छे सेर दूद ले ले लेना चलो मैं तुम्हें घर तक पहुचा दू साइथ तुम्हें अंजान समझ का रास्ते में कुछ दिख करें। अब तुमसे सच कहता हूँ मालिक 90 रुपए देते थे पर उनके यहां गवों की क्या कदर मुझसे लेकर किसी हाकिम हुकाम को दे देते हाकिमों को गव की सेवा से मतलब वो तो खून चूसना भर जानते हैं जब तक दूद देती रखते फिर किसी के हाथ बेच देते किसके पले पड़ती कौन जाने रुपए ही सब कुछ नहीं है भाईया कुछ अपना धरम भी तो है तुम्हारे घर आराम से रहेगी तो ये ना होगा कि तुम आप खा कर सो रहो और गव भूखी खड़ी रहे उसकी सेवा करोगे चुमकारोगे गव हमें आसिरवात देगी तुमस इनकार कर दिया इतने जानवरों को क्या खिलाएं यही चिंता मारे डालती है चुटकी चुटकी भर भी खिलाओं तो मन भर रोज का खरच है भगवान ही पार लगाए तो लगे होरी ने सानुभूती के स्वर में कहा तुमने हमसे पहले क्यों नहीं कहा हमने एक गाड़ी भ पत्ती पत्ती खिला कर जिला लूँगा लेकिन अब ये तो राति बिना नहीं रह सकती हो सके तो दस बीस रुपए भूसे के लिए दे दो किसान पक्का स्वार्थी होता है इसमें संदेह नहीं उसकी गाड़ से रिश्वत के पैसे बड़ी मुश्किल से निकलते हैं भाव पत्ताव में भी वो चौकस होता है ब्याज की एक एक पाई छुडाने के लिए वो महाजन की घंटो चिरोरी करता है जब तक पक्का विश्वास न हो जाए वो किसी के फुसलाने में नहीं आता लेकिन उसका संपूर्ण जीवन प्रकरती से स्थाई सहियोग है व्रक्षों म फल लगते हैं उन्हें जंता खाती है खेती में अनाज होता है वो संसार के काम आता है गाए के थन में दूध होता है वो खुद पीने नहीं जाती दूसरे ही पीते हैं मेगों से वर्षा होती है उससे प्रत्वी तरप्त होती है ऐसी संगती में कुछ से स्वार्थ के लिए स जाता हुआ बोला, रूपए तो मेरे पास नहीं है, हाँ, थोड़ा सा भूसा बचा है, वो तुम्हें दूंगा, चल कर उठवा लो, भूसे के लिए तुम गाय बेचोगे और मैं लूंगा, मेरे हाथ ना कड़ जाएंगे, भूला ने आदर कंठ से कहा, तुम्हारे बैल भू से मुझे मालूम होता, तो मुझे बड़ा रंज होता, कि तुमने मुझे इतना गयर समझ लिया, आउसर पढ़ने पर भाई की मदद भाई भी ना करे, तो काम कैसे चले, मुदा ये गाय तो लेते जाओ, अभी नहीं दादा, फिर ले लूंगा, तो भूसे के दाम दूद मे कटवा लेना, होरी ने दुखित स्वर में कहा, दाम कोडी की इसमें कौन सी बात है दादा, मैं एक दो जून तुम्हारे घर खा लूँ, तो तुम मुझसे दाम मांगोगे, लेकिन तुम्हारे बैल भूको मरेंगे की नहीं, भगवान कोई न कोई सबील निकालेंगे ही, आ इस समय तुम्हारी गाए लेने में है, होरी में बाल की खाल निकालने की शक्ती होती, तो वो खुशी से गाए लेकर घर की राह लेता, भोला जब नकद रुपए नहीं मांगता, तो इस पश्ट था कि वो भूसे के लिए गाए नहीं बेच रहा है, बलकि इसका कुछ और आ अंतरों से उसकी आत्मा का अंश बन गई थी, भोला ने गदगद कंठ से कहा, तो किसी को भेज दू भूसे के लिए, होरी ने जवाब दिया, अभी मैं राय साहब की डिवड़ी पर जा रहा हूँ, वहाँ से घड़ी भर में लोटूंगा तब ही किसी को भेजना, भोला की अज मुझे उबार लिया होरी भाई, मुझे अब मालूम हुआ कि मैं संसार में अकेला नहीं हूँ, मेरा भी कोई हितू है, एक छण के बाद उसने फिर कहा, उस बात को भूलना जाना, होरी आगे बढ़ा था उसका चित्त प्रसन था, मन में एक विचित्र स्फूर्ती हो र भगवान करे मुझे कोई महरिया मिल जाए, फिर तो कोई बात ही नहीं, उसने पीछे फिर कर देखा, कबरी गाय पूच से मख्या उडाती, सिर हिलाती, मस्तानी मंद गती से जूमती चली जाती थी, जैसे बांदियों के बीच में कोई रानी हो, कैसा शुब होगा वो दिन, जब ये काम धेनू उसके द्वार पर बंदेगी, सिमरी और बेलारी दोनों अवध प्रांत के गाउं हैं, जिले का नाम बताने की कोई जरूरत नहीं, होरी बेलारी में रहता है, राय साहब अमरपाल सिंग सिमरी में, दोनों गाउं में किवल पांच मील का अंतर है, पिछल के इलाके में आसामियों के साथ कोई खास रियायत की जाती हो, या डान और बेगार की कड़ाई कुछ कम हो, मगर ये सारी बदनामी मुक्तारों के सिर जाती थी, राय साहब की कीरती पर कोई कलंक ना लग सकता था, वो बेचारे भी तो उसी व्यवस्था के गुलाम थे, जह कामियों से वो हसकर बोल लेते थे, यही क्या कम है? सिन का काम तो शिकार करना है, अगर वो गरजने और गुराने के बदले मीठी बोली बोल सकता, तो उसे घर बैठे मनमाना शिकार मिल जाता, शिकार की खोज में जंगल में न भटकना पड़ता, राय साहब अच्छे वक्ता थे, अच्छे लेखक, अच्छे निशाने बाज, उनकी पतनी को मरे आज दस साल हो चुके थे, मगर दूसरी शादी ना की थी, हस बोलकर अपने विधुर जीवन को बहलाते रहते थे, होरी डेवड़ी पर पहुचा तो देखा, जेट के दशेहरे के अफस काम में लगे हुए थे, अपने पिता से संपत्ती के साथ साथ उन्होंने राम की भक्ती भी पाई थी, और धनुश यग्य को नाटक का रूप देकर उसे शिष्ट मनुरंजन का साधन बना दिया था, इस उसर पर उनके यार दोस्त हाकिम हुकाम सभी निमंत्रित होते थे, और दो-तिन दिन इलाके में बड़ी चहल पहल रहती थी, राय साहब का विशाल परिवार था, कोई डिर्ण सो सरदार एक साथ भोजन करते थे, कई चचा थे, दरजनों चचेरे भाई, कई सगे भाई, बीसियों नाते के भाई, एक चचा साहब राधा के अनन्यों पासक थे और बराबर रंदावन में रहते थे, भाक्ति रसके कितने ही कवित रच डाले थे, और समय समय पर उन्हें छपवा कर दोस्तों को भेट कर देते थे, एक दूसरे चचा थे, जो राम के परमभक्त थे, और फारसी भाषा में रामायार का अनुवात कर रहे थे, रियासत से कोई काम करने की जरूरत ना थी होरी मंडप में खड़ा सोच रहा था कि अपने आने की सूचना कैसे दे किस ऐसा राय साहब उधर ही आ निकले और उसे देखते हुए बोले अरे तु आ गया होरी मैं तो तुझे बुलवाने वाला था देख अब की तुझे राजा जनक का माली बनना पड़ेगा समझ गया ना जिस वक्त श्री जानकी जी मंदिर में पूजा करने जाती हैं उसी वक्त तु एक गुलदस्ता लिए खड़ा रहेगा और जानकी जी की भेट करेगा गलती ना करना और देख आसामियों से ताकीद करके कह देना कि सब के सब शगुन करने वो आगे आगे कोठी की ओर चले होरी पीछे पीछे चला वहीं एक घने व्रक्षी की छाया में एक कुरसी पर बैठ गए और होरी को जमीन पर बैठने का इशारा करके बोले समझ गया मैंने क्या कहा कारकुन को तो जो कुछ करना है वो करेगा ही लेकिन आसामिय जितने मन से आसामी की बात सुनता है कारकुन की नहीं सुनता हमें इनहीं पांस साथ दिनों में बीस हजार का प्रबंद करना है कैसे होगा समझ में नहीं आता तुम सोचते होगे मुझ टके के आदमी से मालिक क्यों अपना दुख्रा ले बैठे, किस से अपने मन की कहूं, ना जाने क्यों तुम्हारे उपर विश्वास होता है, इतना जानता हूं कि तुम मन में मुझे पर हसोगे नहीं, और हसो भी तो तुम्हारी हसी में बरदाश्त कर लूँगा, उनकी हसी न बैर है, हम भी दान देते हैं, धर्म करते हैं, लेकिन जानते हो क्यों? केवल अपने बराबर वालों को नीचा दिखाने के लिए, हमारा दान और धर्म कुरा आहंकार है, विशुद आहंकार, हम में से किसी पर डिगरी हो जाए, कुरकी आ जाए, बकाया माल गुजारी की इलत म हवालत हो जाए, किसी का जवान बेटा मर जाए, किसी की विद्वा बहु निकल जाए, किसी के घर में आग लग जाए, कोई किसी वैश्या के हाथो उल्लू बन जाए, या अपने आसामियों के हाथो पिट जाए, तो उसके और सभी भाई उस पर हसेंगे, बगले इस रियासत की बदावलत मौज उड़ा रहे हैं, कविता कर रहे हैं, और जुए खेल रहे हैं, शराबे पी रहे हैं और आयाशी कर रहे हैं, वो भी मुझसे जलते हैं, आज मर जाओं तो गी के चिराग जलाएंगे, मेरे दुख को दुख समझने वाला कोई नहीं, उनकी न अगर ब्याह कर लूँ, तो ये विलासांधता होगी, अगर शराब नहीं पीता तो मेरी कंजूसी है, शराब पीने लगू, तो वो प्रजा का रक्त होगा, अगर आयाशी नहीं करता तो अरसिक हो, आयाशी करने लगू, तो फिर कहना ही क्या, इन लोगों ने मुझे भोग विलास में फसाने के लिए कम चाले नहीं चली, और अब तक चलते जाते हैं, उनकी यही इच्छा है कि मैं अंधा हो जाऊं और ये लोग मुझे लूट ले, और मेरा धर्म ये है कि सब कुछ देख कर भी कुछ न देखू, सब कुछ जान कर भी गधा बना रहूं, राय साहा थी कि ऐसी बाते हमी लोगों में होती हैं, पर जान पड़ता है, बड़े आदमियों में भी उनकी कमी नहीं है, राय साहब ने मुझ पान से भर कर कहा, तुम हमें बड़ा आदमी समझते हो, हमारे नाम बड़े हैं पर दर्शन थोड़े, गरीबों में अगर इर्शया या व तो देवता है, बड़े आदमियों की इर्शया और वैर केवल आनंद के लिए है, हम इतने बड़े आदमी हो गए हैं कि हमें नीचिता और कुटिलता में ही निस्वार्थ और परमानंद मिलता है, हम देवतापन के उस दरजे पर पहुच गए हैं, जब हमें दूसरों के रो मामूली ज्वर भी आजाए, तो हमें सरसाम की दवा दी जाती है, मामूली फुनसी भी निकल आए, तो वो जहरबाद बन जाती है, अब छोटे सरजन, बड़े सरजन और मंजोले सरजन तार से बुलाए जा रहे हैं, मसीहुल मुलकों को लाने के लिए दिल्ली आदमी भेज जा रहा है, भिशगा चारे को लाने के लिए कलकत्ता, उधर देवाले में दुर्गा पाठ हो रहा है, और जोतिशा चारे कुंडली का विचार कर रहे हैं, और तंतर के आचारे अपने अनुष्ठान में लगे हुए हैं, राजा साहब को यमराज के मुह से निकालने के कब सिर में दर्द हो, और कब उसके घर में सोने की वर्षा हो, और ये रुपए तुमसे और तुम्हारे भाईयों से वसूल किये जाते हैं, भाले की नोग पर, मुझे तो यही आश्चरे होता है, कि क्यो तुम्हारी आहो का दावानल हमें भस्म नहीं कर डालता, मगर नहीं आश्चरे करने की कोई बात नहीं, भस्म होने में तो बहुत देर नहीं लगती, वेदना भी थोड़ी देर की होती है, हम जो जो और अंगुल अंगुल और पोर पोर भस्म हो रहे हैं, उस हाहाकार से बचने के लिए हम पुलिस की हुकाम की अदालत की वकीलों की शरड लेत लेकिन जिसकी आत्मा में बल नहीं, अभिमान नहीं, वो और चाहे कुछ हो, आदमी नहीं है, जिसे दुश्मन के भय के मारे रात को नीन ना आती हो, जिसके दुख पर सब हंसे और रोने वाला कोई न हो, जिसकी चोटी दूसरों के पैरे में दबी हो, जो भोग विलास के नशे में अपने को बिलकुल भूल गया हो, जो हुकामों के तलवे चाड़ता हो और अपने अधीनों का खून चूसता हो, उसे मैं सुखी नहीं कहता, वो तो संसार का सबसे अभागा प्राणी है, साहब शिकार खेलने आए या दोरे पर, मेरा करतव यह है कि उनकी दुम के पीछे लगा रहो, उनकी भौहों पर शिकन पड़ी और हमारे प्राण सूखे, उन्हें प्रसन करने के लिए हम क्या नहीं करते, मगर वो पचड़ा सुनाने लगू तो शायद तुम्हें विश्वास ना आए, डालियों और रिश्वतों तक की खैर गनीमत है, हम सिजदे कर पर आतंक जमाना ही हमारा उद्यम है, पिशलगों की खुशामत ने हमें इतना अभिमानी और तुनक मिजाज बना दिया है, कि हम में शील, विनय और सेवा का लोप हो गया है, मैं तो कभी-कभी सोचता हूँ कि अगर सरकार हमारे इलाके छीन कर हमें अपनी रोजी के लिए म स्तीमिट जाने वाली है, मैं उस दिन का स्वागत करने को तैयार बैठा हूँ, ईश्वर वो दिन जल्द लाए, वही हमारे उद्धार का दिन होगा, हम परिस्थितियों की शिकार बने हुए हैं, ये परिस्थिती है हमारा सर्वनाश कर रही है, और जब तक संपत्ति की ये कुछ और कहने वाले थे, कि एक चपरासी ने आकर कहा, सरकार, बेगारों ने काम करने से इनकार कर दिया है, कहते हैं, जब तक हमें खाने को ना मिलेगा, हम काम ना करेंगे, हमने धमकाया, तो सब काम छोड़कर अलग हो गए, राय साहब के माथे पर बल पड़ गए, आखे निकाल कर बोले, चलो, मैं इन दुष्टो को ठीक करता हूँ, जब कभी खाने को नहीं दिया, तो आज ये नई बात क्यों, एक आने रोज के हिसाब से मजूरी मिलेगी, जो हमेशा मिलती रही है, और इस मजूरी पर ही काम करना होगा, सीधे करें या ठेडें, फिर होरी की और देख कर बोले, तुम अब जाओ होरी, अपनी तयारी करो, जो बात मैंने कहीं है, उसका खयाल रखना, तुम्हारे गाउं से मुझे कम से कम पांस सो की आशा है, राय साब जलाते हुए चली गए, होरी ने मन में सोचा, अभी ये कैसी कैसी नीती और धरम-धरम की बाते क कर रहे थे, और एकाय कितने गरम हो गए, सूर्य सिर पर आ गया था, उसके तेज से अभी भूत होकर व्रक्षो ने अपना पसार समेट लिया था, आकाश पर मट्याली गर्द छाई हुई थी, और सामने की प्रित्वी कापती हुई जान पढ़ती थी, होरी ने अपना डंड उठाया और घर चला, शगुन के रुपे कहां से आएंगे, यही चिन्ता उसके सिर पर सवार थी झाल